हे गाइस, हेलो, हाय, सत श्री अकाल, नमस्ते। आई होप आप सब लोग ठीक होंगे और स्वस्थ होंगे। और आज मैंने माता रानी की भोग की थाली बनाई थी तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ ये मैं शेयर करती हूँ। और आज है नवमी, यानी नवरात्रा लास्ट है आज। देवी जी का छोटा सा मैंने ऐसे ही पूजा किया था, तो मैंने ये भोग लगाया था माता रानी को, ये भोग बनाया है। चलिए मैं आपके साथ ये शेयर करती हूँ कैसे बनाया था मैंने। मैंने पहले यहाँ चना बनाया था, ये मैंने रात को भिगो के रख दिया था, ये फूल चुका है अच्छे से। और अभी मैं इसको बॉईल कर लूँगी। बॉईल करने के लिए मैंने कुकर में कुकर में डाला है। इसमें थोड़ा सा मैं पानी ऐड करूँगी और थोड़ा सा सॉल्ट ऐड करूँगी। ये पक जाएगा, उसके बाद हम इसे फ्राई कर लेंगे। यहाँ पे देखिए चने बॉईल हो चुके हैं, अच्छे से पक चुके हैं। देखिए मैं आपको दिखाती हूँ। ये मैंने पाँच छः सीटी लगाया था, उसमें अच्छे से पक चुके हैं। अभी इसका मैंने पानी निकाल के अलग कर दिया है और अभी मैं गैस ऑन करके इनको फ्राई कर लूँगी और ये फटाफट से मिनटों में तैयार हो जाते हैं। और ये मैंने बिना ऑनियन, बिना गार्लिक के बनाया, क्योंकि ये माता रानी का प्रसाद बन रहा है, भोग बन रहा है, तो मैंने इसमें कुछ नहीं डाला। वो हल्दी पाउडर, रेड चिल्ली पाउडर, धनिया पाउडर और आमचूर पाउडर और सॉल्ट, मैंने इन सब मसाले को एक साथ ऐड कर लिया है। ऐसे कटोरी में ले लेंगे, छोटे से बाउल में ले लेंगे। इसके अंदर पानी डाल के घोल बनाना है हमको। ऐसे घोल बना के मिक्स करके इसको रेडी कर लेंगे। देखिए घोल बन गया है यहाँ पे। और यहाँ मेरा ऑयल गरम हो चुका है। इसमें थोड़ा जीरा ऐड करूँगी, एक पिंच हींग ऐड करूँगी। उसके बाद जो हमने मसाले का घोल बना के रखा था वो ऐड कर देंगे हम इसमें। ये घोल ऐड करेंगे और एक मिनट के लिए इसको पका लेंगे स्लो गैस पे। उसके बाद हम इसमें चने ऐड कर देंगे। फटाफट से बन जाता और बहुत टेस्टी बना था ये मेरा चना, बहुत टेस्टी। देखिए ये अच्छे से पक चुका है और अभी हम इसमें चने ऐड कर देंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे चने को मसाले के अंदर और ढक के एक मिनट के लिए पकाना है हमको बस, और ये रेडी हो जाएगा। उसके बाद मैं हलवा बनाऊंगी।
ढक के एक मिनट के लिए पकाना है बस। देखिए कितना अच्छा बना है मेरा चना। ये बन के रेडी हो गया। मैं ये मैं साइड में कर दूँगी और अभी मैं हलवा बना लूँगी। थोड़ा सा हरा धनिया डाल सकते हो आप, उससे थोड़ा मतलब अच्छा खुशबू आता है। और ये बन के रेडी हो चुका है। अभी मैं हलवा बना लूँगी। और मैं यहाँ पे सूजी का हलवा बना रही हूँ। उसके लिए मुझे क्या क्या सामान चाहिए मैंने वो सब ले लिया। मैंने एक कटोरी सूजी लिया है और उससे थोड़ा कम एक कटोरी में मैंने शुगर ले लिया यानी और मैंने यहाँ पे थोड़ा सा किशमिश बादाम लिया है, घी लिया। अभी हम गैस ऑन करके मैं पैन रख दूँगी यहाँ पे और फटाफट से मैं अपना हलवा भी रेडी कर लूँगी। उसके बाद मुझे पूड़ी और सब्ज़ी बनाना है। मैंने यहाँ पे इनके अंदर सूजी डाल दिया और अभी मैं इसमें घी ऐड करूँगी। घी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने पसंद के अनुसार, आपको ज़्यादा खाना अच्छा लगता है, कम खाना अच्छा लगता है। और इसे घी में अच्छे से रोस्ट कर लेंगे, भून लेंगे इसको अच्छे से लाल होने तक, रेड होने तक इसको भूनना है हमको। अभी ये यहाँ पे अच्छे से भून चुका है। मैं अभी यहाँ पे शुगर ऐड कर दूँगी और इसमें पानी ऐड कर दूँगी। मैंने एक कटोरी सूजी लिया था तो मैंने इसमें दो गिलास पानी ऐड किया है। एक कटोरी चीनी ऐड कर देंगे यहाँ पे। उसके बाद मैं यहाँ पानी ऐड करूँगी दो गिलास। चलाते रहें इसको अच्छे से, बनना गुठलियाँ बन जाती हैं तो उससे फिर ख़राब भी हो सकता है आपका हलवा। और इसको अभी देखिए उबाल आ चुका है इसमें, ये पक जाएगा थोड़ी देर, दो तीन मिनट लगती हैं इस हलवा को बनाने में। इसे ढक के अच्छे से पका लेंगे हम। और मैंने थोड़ा सा ये बादाम का पाउडर बना के रखा था, किशमिश थोड़ा मैंने इसमें डाल के रखा था, तो वो मैं इसके अंदर ऐड कर दूँगी। और गार्निश के लिए बाद में मैं इसमें किशमिश बादाम बाद में ऐड करूँगी। तो हलवा बन के हमारा रेडी हो चुका है। अभी मैं सब्जी पूड़ी बना लूँ। चने और मेरा हलवा बन के रेडी हो चुका है। मैं यहाँ पे फटाफट से आलू का, आलू टमाटर का सब्जी बनाऊँगी और पूड़ियाँ बना लूँगी। यहाँ मैंने कुकर में ऑयल डाल दिया है, थोड़ा उसके अंदर जीरा और हींग ऐड किया है। उसके अंदर अभी मैं अपना जो मैंने सब्जी कटिंग करके रखी है पटेटो, मैं वो ऐड कर दूँगी। और ये सब्जी बहुत टेस्टी बनती है और फटाफट से बन के रेडी हो जाती है। अब मैं इसके अंदर सारे मसाले ऐड कर दूँगी, वही रेगुलर मसाले जो हम डेली खाते हैं, हल्दी पाउडर, मिर्ची, धनिया पाउडर, नमक, वो जो डेली डालते हैं हर सब्जियों में। और अभी मैं दूसरी गैस पे इसे शिफ्ट कर दूँगी। इस गैस पे मैं पूड़ी बनाऊँगी अभी।
मैंने अभी ऑयल रख दिया है, अभी गर्म हो जाएगा। मैंने आटा लगा के रेडी रखा है, फटाफट से पूड़ियाँ भी बना लेंगे। ऑयल गर्म हो चुका है। अभी मेरा सब्ज़ी भी ऑलमोस्ट रेडी हो चुका है। मैंने उसके अंदर धनिया ऐड कर दिया है और अभी मैं उसको बंद कर दूँगी, ढक के रख दूँगी। उसके बाद मैं पूड़ी बनाऊँगी। देखिए कितना अच्छा सब्ज़ी बना है। अभी मैं अपना पूड़ी बना लूँगी इधर और माता रानी का भोग लगाएँगे। उसके बाद हम पूजा करेंगे फिर खाने से फ्री होके। आई होप आप लोगों का आज का ब्लॉग पसंद आया होगा, आज का वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। पूड़ियाँ देखो बन के मेरी रेडी हो चुकी हैं, कितनी फूली फूली पूड़ी बनी है। और अभी मैं थाली बन रेडी कर लूँगी भोग के लिए और फिर मैं भोग लगा के फिर हम पूजा करेंगे। देखिए कितना अच्छा पूड़ी बना है ना। मेरा पूड़ी आज बहुत ही अच्छा बना था, सारा फूल रहा था। चलिए अभी मैं भोग के लिए थाली रेडी कर हाँ जी हाँ, खाना बन के रेडी हो चुका है और अभी मैं अपना थाली रेडी कर लूँगी, माता रानी को भोग लगा दूँगी। उसके बाद मुझे पूजा करना है, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। देखिए मेरा थाली बन के रेडी हो चुका है फटाफट से। आप भी बनाना ये और खाना अपनी फैमिली को खिलाना, अपने बच्चों को खिलाना। देखिए कितना अच्छा दिख रहा है, फटाफट से बन के रेडी हो गया। अभी हम पूजा करेंगे। अभी हम लोग यहाँ पे पूजा कर रहे हैं, मैं यहाँ पे आरती कर रही हूँ, बच्चे मेरे साथ दोनों आरती करा रहे हैं।
हाँ जी हाँ हम लोगों का पूजा हो रहा है। और thank you for watching. I hope आप लोगों को आज का वीडियो अच्छा लगा होगा, पसंद आया होगा। Okay, bye.